अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं, पतले हो रहे हैं, आप अपने बालों को काला, घना और जड़ से मजबूत बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के वीडियो में हम हिबिस्कस ऑयल बनाना सीखेंगे, जो आपके बालों को काला, घना और जड़ से मजबूत बनाएगा। इसके साथ ही साथ अगर आपके बालों में हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है तो उसे भी रिड्यूस करेगा। Hello friends, this is Suruchi and welcome to my channel. आइए देख लेते हैं कि इस चमत्कारी तेल को बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। सबसे पहले चाहिए आपको गुड़हल के फूल। गुड़हल की पंखुड़ियाँ और जो उनके हरे पत्ते होते हैं वो साउथ इंडिया में बालों को काला घना बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एमिनो एसिड के साथ साथ alpha hydroxy acid, vitamin A और विटामिन सी भी पाया जाता है। ये जो डल और फ्रिजी हेयर होते हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा नेचुरल कंडीशनर का काम करता है। तो आप गुड़हल के फूल के साथ साथ इनकी पत्तियां भी ले सकते हैं। मुझे आसानी से अवेलेबल हो गई थी ये सारी चीज़ें, तो मैंने फूल और पत्तियां दोनों ले ली है। अगर आपको आसानी से अवेलेबल ना हो पत्तियां तो सिर्फ फूल से भी आप काम चला सकते हैं। इसके बाद आपको चाहिए नारियल का तेल। हम सब जानते हैं कि बालों के लिए नारियल का तेल कितना अच्छा होता है। इसके बाद जो तीसरी चीज़ हमें चाहिए वो है कलौंजी। इसे मंगरैल भी कहते हैं। कलौंजी में बहुत strong औषधीय गुण होते हैं। इसमें protein, vitamin B one, B two, B three, folic acid, calcium, iron, copper, zinc, phosphorus वगैरह बहुत एक्सट्रीम क्वांटिटी में होते हैं। इसके बाद आपको चाहिए मेथी दाना। मेथी दाना में नए बाल उगाने के और बालों को झड़ने से रोकने के बहुत गुण होते हैं। इसमें निकोटिनिक एसिड भी होता है। तो ये तो थे सारे इंग्रेडिएंट्स। आइए अब देख लेते हैं कि इसे प्रिपेयर कैसे करना है। सबसे पहले गुड़हल के फूल और पत्तियों को अच्छे से पानी से धो लीजिए और पाँच से दस मिनट के लिए इसे धूप में सुखा लीजिए, या फिर अगर आपके पास धूप अवेलेबल नहीं है तो एक से दो घंटे के लिए पंखे के नीचे रख दीजिए, जिससे कि इनके ऊपर जो एक्स्ट्रा पानी गया था धोने की वजह से वो सारा निकल जाए और इसमें कोई भी मॉइस्चर ना रहे। नेक्स्ट हमें मेथी दाना और कलौंजी को हल्का दरदरा पीस लेना है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, हल्का दरदरा इसे पीस लेना है। यहाँ हमने आधा लीटर नारियल के तेल के लिए पाँच गुड़हल के फूल, सात से आठ पत्तियाँ, चार छोटे चम्मच कलौंजी और चार छोटे चम्मच मेथी दाना का इस्तेमाल किया है। इसके बाद एक कटोरे में हम नारियल के तेल को निकाल लेंगे। गर्मी का मौसम है इसलिए ये पिघला हुआ है पहले से, तो हमें पिघलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब हम इसमें सारी चीज़ों को मिला देंगे, गुड़हल के फूल, पत्तियाँ, मेथी दाना और कलौंजी का जो हमने पाउडर तैयार किया है दरदरा, वो सारा चीज़ हम इकट्ठा इसमें मिला देंगे। ध्यान रखिएगा तेल को गर्म करके इन चीज़ों को मत मिलाइएगा, अदरवाइज़ इनका छौंका लग जाएगा।
ठंडे तेल में ही सारी चीज़ों को मिला लेंगे। मैंने यहाँ पर फूल की पंखुड़ियों और पत्तियों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है हाथ से ही, जिससे इनका जो न्यूट्रिशन है वो बहुत जल्दी और बहुत अच्छे तरीके से तेल में आ जाएगा। हम मैक्सिमम न्यूट्रिशन जो है फूल का वो तेल में एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे। सारी चीज़ों को चम्मच की हेल्प से अच्छे से मिला लीजिए। ध्यान दीजिएगा कटोरे में या चम्मच में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी रहेगा तो मॉइस्चर की वजह से तेल बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑन कीजिए। गैस पे एक चढ़ाइए कढ़ाई, मोटे तले का होना चाहिए कढ़ाई। उसमें आधा ग्लास लगभग पानी डालिए। पानी जब खौलने लगे तो ये जो कटोरा हमने रखा है जिसमें हमने तेल डाला है, इस कटोरे को इस पानी में डाल दीजिए। पानी बहुत ज़्यादा मत रखिएगा सो that बुलबुला बने पानी से, और अगर बुलबुला स्प्लैश होकर कटोरे में आएगा तो उसमें मॉइस्चर रह जाएगा तेल में और तेल बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो पानी बस हल्का सा रहना चाहिए। यहाँ पानी हमने इसलिए रखा है सो that जो तेल है वो डायरेक्ट हीट के कांटेक्ट में ना आए और तेल का जो अपना ओरिजिनल न्यूट्रिशन है वो लॉस ना हो। तो मैं प्रेफर करती हूँ कि डायरेक्टली तेल को गैस पे हीट ना किया जाए, उससे उसका जो न्यूट्रिशन है वो बहुत जल्दी लॉस हो जाता है, हम मैक्सिमम न्यूट्रिशन नहीं रिटेन कर पाते हैं। तो इस तरीके से ये जो डबल बॉयलर प्रोसेस है ये बहुत सही रहता है अगर हमें कोई भी Home made oil बनाना है। इस तरीके से क्या होता है कि जो भी तेल में हम इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं उसका न्यूट्रिशन बहुत अच्छे से तेल में मिक्स होता है, बिल्कुल भी लॉस नहीं होता है। और जब वो तेल हम अप्लाई करते हैं तो हमारे बाल बहुत अच्छे होते हैं। तो इस तरीके से आप चम्मच से धीरे धीरे बीच में चलाते हुए लगभग 15 से 20 मिनट तक इसको ऐसे ही पकने दीजिएगा। 15 से 20 मिनट के बाद आप कटोरे को कढ़ाई से निकालकर बाहर रख दीजिए, रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाने दीजिए। एक बार जब ये तेल बहुत अच्छे से ठंडा हो जाए तो आप इसको अच्छे से निचोड़ निचोड़ कर छन्ने की मदद से या फिर कपड़े में डालकर कपड़े से लीजिएगा, जिससे कि जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने इसमें यूज़ किया था वो सब अलग सेपरेट हो जाए और जो हमारा ऑयल है वो अलग एक्सट्रैक्ट हो जाए।
छान
आप चाहे तो इन सबको मिलाकर भी रख सकते हैं, सिर्फ फूल और पत्तियों को निकाल लीजिए, बाकी जो हमारा कलौंजी था और मेथी था वो ऑयल में वैसे ही रहने दीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप चाहे तो आप छान कर भी रख सकते हैं। इसको स्टोर करने के लिए कोशिश कीजिएगा आप किसी ग्लास जार का यूज कीजिए, ग्लास जार अच्छे से सूखा हुआ हो। अगर जार में भी पानी रह गया तो इससे भी तेल बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, मैंने थोड़ा सा गुनगुना तेल ही, जब तेल बहुत ठंडा नहीं हुआ था, हल्का गुनगुना था, सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ ही मैंने इस बॉटल में भर के रख दिया था दो दिनों के लिए, जिससे कि जो भी इंग्रेडिएंट्स का और भी न्यूट्रि-, न्यूट्रिशन था जो अभी नहीं आ पाया था ऑयल में, वो सब भी अच्छे से ऑयल में एक्सट्रैक्ट हो जाए। और दो दिन के बाद मैं इसको कपड़े की मदद से बहुत अच्छे से छान कर सबको अलग कर लूँगी और सिर्फ ऑयल को इसी जार में स्टोर करके रख लूँगी। तो अगर आपके पास टाइम है, आप ऐसे करना चाहते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम कम है, आप चाहते हैं कि नहीं बहुत जल्दी से हमारा ऑयल प्रिपेयर हो जाए, तो आप बनाते के साथ ही इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लीजिए और उसी वक्त इसको कपड़े से या छन्नी से अच्छे से छान कर अलग कर लीजिए और स्टोर कर लीजिए।
एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप इसको बहुत अच्छे से छान के स्टोर कर लेते हैं और यूज़ करते वक्त ध्यान रखते हैं कि इसमें पानी ना जाए, बहुत अच्छे से साफ़ चम्मच से निकाल कर ऑयल को यूज़ करते हैं तो ये आराम से दो से तीन महीने तक चल जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसको फ्रिज में स्टोर बिल्कुल मत कीजिएगा, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर इसको स्टोर कीजिएगा। वीक में दो से तीन बार आप अपने बालों की जड़ों में इस ऑयल से मसाज कीजिए। तीन से चार वीक के बाद ही आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट देखने मिलेगा। ये बहुत अच्छा ऑयल है। तो देखिए कितना आसान था और इसके बेनिफिट्स कितने ज़्यादा है। इस ऑयल को बनाइए, कैसा लगा आपको इसको यूज़ करने के बाद, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, आपके बाल झड़ने कम हुए या नहीं, बालों की शाइन सही हुई या नहीं, बालों में मजबूती आई या नहीं, ये सारा कुछ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ ढेर सारा लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पर अगर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा, सो दैट मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपसे उसका नोटिफिकेशन मिस ना हो। मैं मिलूंगी आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।